आज हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। फटाफट से क्लास के अंदर आ जाइए, क्लास स्टार्ट हो चुकी है, जल्दी से शेयर कर दीजिए। छोटा सा एक टेक्निकल इशू था जिसकी वजह से थोड़ा सा डिले हुई है क्लास। यस, कम ऑन, अभी everything is okay, everything is fine. Yes yes, तो काफी सारे स्टूडेंट्स मुझे नजर आ रहे हैं क्लास के अंदर। आज जो टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर्स की बहुत डिमांड आ रही थी कि सर असिस्टेंट प्रोफेसर्स वगैरह के जो टॉपिक्स हैं वो भी कवर करा दीजिए, क्योंकि जब आप कवर करा देते हैं तो फिर वो क्वेश्चंस जो होते हैं वो हमारे पक्के हो जाते हैं, हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाता है। तो जो असिस्टेंट प्रोफेसर्स के टॉपिक हैं, और ये ugc net के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, क्योंकि एक्चुअली ये आपके फाउंडेशन कोर्स में इंक्लूड कर रहा हूं मैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सब लोगों को शुरू से आखिरी तक देखना चाहिए और सबसे पहले इस लेक्चर को लाइक जरूर से करना चाहिए। जल्दी से शेयर कर दीजिए, क्योंकि कुछ टेक्निकल ग्लिच के कारण क्या हुआ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो वापस चले गए। तो वेरी गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, जल्दी से आ जाइए क्लास के अंदर फटाफट से, कम ऑन। यस, तो क्या होता है कम्युनिटी? कम्युनिटी को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? समुदाय। ठीक, समुदाय बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी पुराने स्टूडेंट्स मेरे हैं वो बहुत अच्छी तरह से जानते होंगे कि मैं समुदाय के केवल दो पॉइंट्स आप लोगों को याद रखने के लिए बोलता हूं। मैं कहता हूं कि जब वो पॉइंट्स आपको दिख जाएं तो ये समझ लीजिएगा कि कम्युनिटी की बात हो रही है। कौन से वो दो पॉइंट हैं, देखते हैं कितने लोगों को याद है। फिर उसके बाद आता है सोसाइटी। अब एक चीज याद रखिएगा, दोनों में कॉमन क्या है, सोसाइटी और कम्युनिटी। क्यों हम लोग, क्यों आपके सिलेबस में कम्युनिटी और सोसाइटी एक साथ दिया होता है? जब भी हम असिस्टेंट प्रोफेसर का या किसी भी एग्जाम्स का सिलेबस देखते हैं तो वहां पे कम्युनिटी के साथ सोसाइटी होता है। तो क्या दोनों में कोई सिमिलैरिटी है, कोई समानता है? तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, दोनों में समानता यह है कि दोनों में नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स पाए जाते हैं, यानी दोनों में व्यक्ति व्यक्तियों से बना हुआ होता है। दोन, दोनों में बहुत सारे व्यक्ति पाते हैं, यानी नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स।
अच्छा, एक बात बताइए मुझे, किसने कहा था कि सोसाइटी में, सोसाइटी के दो पार्ट्स होते हैं, एक को हम लोग कहते हैं कम्युनिटी यानी कि गेमाइनशाफ्ट, और दूसरे को हम लोग कहते हैं जैसेलशाफ्ट। देखिए कितने लोगों को याद है, फटाफट से बताइए। Yes, very good, very good, बहुत अच्छी बात है। बहुत सारे पुराने स्टूडेंट्स जो हैं वो आंसर कर रहे हैं, जैसे कि सबसे पहला जो आंसर है वो मैं देख रहा हूं किसने दिया है, सब यही है, संध्या कह रही हैं, yes thank you. Jaya Solanki, सबसे पहले जया सोलंकी ने फर्स्ट पॉइंट बताया जो मैंने आप लोगों को हमेशा बताया है। क्या था फर्स्ट पॉइंट? We feeling, याद रखिएगा। <laughs> वी फीलिंग में वी डबल ई हो गया, ठीक, यानी हम की भावना, हम की भावना, हम की भावना जो है <laughs> वो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट। फिर उसके बाद देखते हैं दूसरा पॉइंट किसने बताया, तो रॉबिन, रॉबिन ने बताया। रॉबिन, रॉबिन कह रहे हैं कि सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है टेरिटरी। ये दोनों बातें आपको, यानी कि क्षेत्र, ठीक है, हम की भावना और क्षेत्र, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। यही दोनों जो हैं समुदाय को बाकी की चीजों से अलग करते हैं। बाकी सब तो फिर व्यक्तियों की, मतलब नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स होते हैं और व्यक्तियों का समूह होता है, सभी कुछ व्यक्तियों का समूह है, फिर चाहे वो एसोसिएशन हो, चाहे वो सोसाइटी हो, चाहे वो कम्युनिटी हो, ठीक, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन हो, हर में व्यक्तियों का समूह पाया जाता है। लेकिन छोटी-छोटी सी चीजें होती हैं जो हर एक चीज को डिफरेंशिएशन करती हैं, जो अलग करती हैं। यही चीजें हमें समझनी होती है। और बहुत सारे थिंकर्स मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किसने कम्युनिटी के बारे में क्या कहा है, सोसाइटी के बारे में क्या कहा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जहां से सवाल आएंगे। मैं समझता हूं कि अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी क्वेश्चन अगर इस टॉपिक से आता है तो आप लोग नहीं कर पाएंगे, बिल्कुल कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, मगर उसके पहले जो इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बताता हूं, मैं आपको रटा देना चाहता हूं कि ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, Manoj Sonkar under Testbook. ये टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा। ये क्यूआर कोड है, ठीक, अगर आप क्लास को एनरोल करना चाहते हैं तो मेरा जो कोड है, मुझे लगता है कि आप देख पा रहे होंगे कि नहीं, क्योंकि मैं आ रहा हूं, तो ये कोड इस्तेमाल कर सकते हैं आप, इसमें आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाता है, ठीक। और फ्री क्लास हमारी ऐप पर चल रही है दो बजे, टू पी एम, और यूट्यूब पर अभी आप फ्री क्लास देख रहे हैं। पेड क्लास का टाइमिंग अभी मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, लेकिन शायद एट या एट थर्टी है।
ठीक है, तो चिंता मत कीजिएगा, स्टार्ट हो चुकी हैं पेड क्लासेस। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को फिक्र हो रही थी कि सर कब होंगी क्लासेस, कब होंगी क्लासेस। देख लीजिए, आ गई आप लोग के लिए पेड क्लासेस, आपकी चिंताएं जो हैं वो खत्म हो गई। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट किताबें, मैंने आपसे एक सवाल पूछा था, वो तो देख लूंगी कितने लोगों ने दिया है। वेरी गुड टोनिस, वेरी गुड, मतलब टोनिस सबको याद है, ठीक। एफ टोनिस, फर्डिनेंड डी टोनिस इनका पूरा नाम है। एफ टोनिस ने सोसाइटी को दो भाग में डिवाइड किया, एक को कहा गेमाइनशाफ्ट। अच्छा, गेमाइनशाफ्ट में किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं, दुनिया भर के विचारक ये मानते हैं कि इसका मतलब है कम्युनिटी, ठीक, और हिंदी में हम इसको कहते हैं समुदाय। मगर जब बात आती है जैसेलशैफ्ट को, जैसेलशैफ्ट क्या है? जर्मन में लिखा हुआ एक शब्द है। जब इसके ट्रांसलेशन की बात आती है तो अलग-अलग थिंकर बढ़ जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं। कोई कहता है कि इसका मतलब है सोसाइटी यानी कि समाज, और कोई कहता है कि इसका मतलब है एसोसिएशन यानी कि संघ। ठीक है, तो यहां पर भी वही वाली बात लागू हो जाती है कि कुछ तो लोग कहेंगे। तो यहां पर इनके साथ भी यही होता है कि कुछ लोग कहते हैं कि ये समाज है, ये सोसाइटी है, और कुछ लोग इस तरह से इसको ट्रांसलेट करते हैं, और कुछ लोग इसे कहते हैं कि ये एसोसिएशन है, संघ है, और कुछ लोग इसे इस तरह से डिफाइन करते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, गेमाइनशाफ्ट और जैसेलशाफ्ट की अवधारणा यानी कि कॉन्सेप्ट भी एफ टोनीज ने दिया है, और जो गेमाइनशाफ्ट और जैसेलशाफ्ट को डिफाइन भी सबसे पहली बार एफ टोनीज ने ही किया था। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट किताब है जो आपको याद रखनी चाहिए वो है सोशियोलॉजी, कम्युनिटी एंड सोसाइटी। किसने की लिखा है? पार्क ने, रॉबर्ट ई पार्क। याद है, पार्क हमेशा कलेक्टिविटी में बैठ करके बर्गर खाते हैं। कल मैंने आपको याद, मतलब पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को ये बात एक डेफिनेशन के तहत याद कराई थी कि सोसाइटी का डेफिनेशन इन्होंने क्या दिया था, मतलब सोशियोलॉजी का इन्होंने डेफिनेशन क्या दिया था। तो इन्होंने बताया था कि कलेक्टिविटी की स्टडी करते हैं, है ना। तो मैंने आपको बताया था कि पार्क और बर्जेस की दोनों की मिलकर का डेफिनेशन थी, तो मैंने वहां पे आपको एक फॉर्मूला बताया था, ठीक। हाँ सोनम, मेरी क्लास डेली होगी, ठीक है, बिल्कुल।
ठीक, हाँ चलिए फिर उसके बाद आती है द लिटिल कम्युनिटी। कई हजार बार, कई हजार बार ये सवाल पूछा हो गया है, वेरी इंपॉर्टेंट। और मैं समझता हूं कि अब जब हजार बार पूछा गया है तो अभी आपसे क्या दुश्मनी है, तो 2023 में यहां से सवाल आता है। क्या है? Little community and the peasant society and culture. पूरी किताब का नाम है ये, एक किताब का नाम, मतलब ये पूरा स्टेटमेंट ऐसा लग रहा है कि एक वाक्य किसी ने कहा, the little community and peasant society and culture. किसने लिखी है? रॉबर्ट रेडफील्ड। याद रख लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट बुक है, little community and peasant society culture by Red Red Robert Redfield. ठीक है, याद रखेंगे, ये तीनों किताबें याद रखनी है। अब मैंने आप लोगों को बताया था कि कम्युनिटी का सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन क्या होता है। तो कम्युनिटी क्या है? देखिए, समुदाय है, मैंने आपको बताया था वी फीलिंग होती है, टुगेदरनेस होती है। तो यहां पर क्या है? Described as people living together, ठीक, इन कॉमन इंटरडिपेंडेंस। अब देखिए क्या होती है कम्युनिटी। कम्युनिटी का सबसे छोटा पार्ट अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो होता है फैमिली। फैमिली एक तरह की सबसे स्मॉलेस्ट कम्युनिटी। और रूरल एरिया को भी अगर आप देखेंगे, ग्रामीण क्षेत्र, ठीक है, परिवार या ग्रामीण क्षेत्र, तो इसको हम मानते हैं कि ये समुदाय का एक हिस्सा है। अब आप समझिएगा कि जो फैमिली के अंदर रहते हैं, आपके पापा, आपके भाई, आपके बहन, मान लीजिए आप दोनों UGC NET की तैयारी कर रहे हैं, आपके दो, दो भाई हैं आप, या एक भाई एक बहन है, दोनों ब्रदर सिस्टर, दोनों मिल करके UGC NET की तैयारी कर रहे हैं साथ में। अगर आपकी सिस्टर बहुत अच्छा पढ़ने लग जाती है तो क्या आपको उससे जलन होने लग जाएगी कि अरे यार ये बहुत अच्छा पढ़ने लग गई, या आप उसको और सपोर्ट करोगे कि यार ये अच्छा कर सकती है, इसको जेआरएफ मिलना चाहिए? आपके पापा आपसे क्या चाहते हैं कि आप आगे बढ़ते जाएं अपने लाइफ में, चाहते हैं, वो यही सोच रखते हैं कि आप आगे बढ़ते जाएंगे। होता है ऐसा? तो क्यों होता है? इसलिए होता है क्योंकि वो और आप दोनों एक दूसरे की कम्युनिटी हैं। समझ में आया? लेकिन मान लीजिए दुनिया के लोग हैं, ठीक, बोलते हैं ना ये दुनिया है, उधर जाने का नहीं। समझ में आया? ये दुनिया है, उधर जाने का नहीं।
मतलब क्या है, दुनिया कम्युनिटी से अलग है। ठीक, कम्युनिटी के जो लोग आपके होते हैं वो आपके अपने होते हैं, वो आपके बारे में हमेशा अच्छा सोचते हैं। इसीलिए यही मतलब होता है टुगेदरनेस का, और यही मतलब होता है वी फीलिंग का। बात समझ में आई? आप एक दूसरे को सपोर्ट करते हो और एक दूसरे के ऊपर निर्भर रहते हो, आप एक दूसरे को आगे बढ़ाने के लिए कुछ भी करते हो, एक दूसरे को बचाने के लिए कुछ भी करते हो। लेकिन मैं आपसे बोलूं कि फलाना रमेश भैया जो है वो भी तैयारी कर रहा है ugc net का, तो आपको क्या लगेगा कि नहीं हमें रमेश भैया से आगे निकलना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो वहां पे आपकी क्या भावना आ जाती है? कंपटीशन की भावना आ जाती है। कम्युनिटी के अंदर कंपटीशन की भावना बिल्कुल बहुत कम होती है, बहुत कम होती है, बिल्कुल नहीं होती, नाम मात्र भी नहीं होती, समझ गए। लेकिन सोसाइटी के अंदर यही चीज कम्युनिटी को सोसाइटी से अलग करती है कि सोसाइटी में कॉन्फ्लिक्ट भी होते हैं, कंपटीशन भी होते हैं और कोऑपरेशन भी होते हैं। लेकिन समुदाय में केवल कोऑपरेशन होता है, आप एक दूसरे को सहयोग करते हैं, सहयोग की मात्रा बहुत अत्यधिक होती है। ठीक, तो समुदाय का, को सर्वनिष्ठ परस्पर अधीनता में एक साथ रहने वाले व्यक्तियों के रूप में वर्णित किया गया है, एक साथ रहने वाले, इनका पूरा का पूरा जीवन जो है ना वो एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। रूरल बैकग्राउंड में आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हर एक व्यक्ति एक दूसरे से बहुत घनिष्ठ तौर पे संबंधित होता है। शहरों में अगर आप रहते हैं, अगर आपका पड़ोसी कहीं पे घूमने के लिए गया है और आप उसको बताते हैं कि यार मैं फलाना फलाना कॉलोनी में रहता हूं, शहर की बात मैं बता रहा हूं आपको, तो आप उसकी बुराई, आप वो बताएगा कि यार वो फलाना आदमी को आप जानते हो, तो वो उसकी बुराई करेगा यार बहुत बेकार आदमी है यार, हैं, एक दिन हमारे यहाँ काम करने के लिए आया था, चोरी करके ले। तो जो आपका पड़ोसी होगा वो क्या कहेगा शहर में, क्योंकि शहर कम्युनिटी नहीं होता, तो शहर में वो क्या कहेगा कि अरे यार वो ऐसा ही है, चोर है, तुम उन्हें उसको बुलाया क्यों, तुम्हें हमें बुलाना चाहिए था। बात समझ में आई? <laughs> Divya, I am extremely sorry बेटा, लेकिन मेरा ये तो उद्देश्य रहता नहीं है, मुझे पता भी नहीं है कि आपके पापा का नाम क्या है, आपने बताया, ठीक है, तो समझ गए आप क्या होता है शहरों में। लेकिन अगर गांव का आदमी होगा ना, और आप देखिएगा कि बिल्कुल एकदम जो ट्रेडिशनल गांव के आदमी होते हैं ना, उससे अगर आप काम कराओगे और उसका पड़ोसी उसी गांव का व्यक्ति अगर आपके यहां आ गया काम करने के लिए, और आपने बोल दिया कि भैया वो रामू जो है वो हमारे यहाँ काम करने के लिए आया था तो चोरी कर गया, तो बोलेगा अरे भैया ऐसा नहीं हो सकता, रामू भैया कुछ भी कर सकते हैं मगर चोरी नहीं कर सकते हैं, वे भीख मांग के खा सकते हैं लेकिन चोरी नहीं। हमारे गांव में कोई व्यक्ति चोरी ना कर सके।
हाँ, ये आदत ही नहीं डाली हमने। हाँ, अब शहर की आदत लग गई हो तो हम ना कह सके, समझ गए? तो गांव का आदमी आपको हमेशा प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा। क्यों? क्योंकि वहां पर समुदाय है, कम्युनिटी का एग्जिस्टेंस ज्यादा बड़ा है, कम्युनिटी का डोमिनेंस ज्यादा बड़ा है। शहर के अंदर क्या है, इंडिविजुअलिटी है, इंटरडिपेंडेंस है ही नहीं। और फिर वो गांव वाला जो आदमी रहेगा ना, वो अपने गांव में जाके रामू को जरूर बोलेगा, बोलेगा कि अरे रामू भैया, हम गए रहे एक शहर मतलब काम करने के लिए एक जगह, तो वो आपके बारे में ऐसा ऐसा बोलत रहे, तो का मतलब हम तो बोल दिए कि नहीं हमारे रामू भैया ऐसा नहीं कर सकते। <laughs> और हम तो काम भी नहीं करे के तैयार रहे, लेकिन अब क्या करें, दो ही रोटी कमाए के बाद। समझ में आया बात? ये क्या कहलाता है? ये इंटरडिपेंडेंस कहलाता है, ये निर्भरता कहलाती है। ठीक, मजा आया आप लोगों को ना मेरे मुंह से ऐसी भाषा सुन के। चलिए, sociologically the idea of community often includes sharing. देखिए अब कैसा होता है, ये लोग जो होते हैं ना, ये आपस में आइडेंटिटी को शेयर करते हैं। जब ये अपने आपस में आइडेंटिटी को शेयर करते हैं तो एक बात समझिएगा, जब कोई व्यक्ति अपनी आइडेंटिटी शेयर करता है, जब कोई व्यक्ति अपनी आइडेंटिटी आपस में शेयर करता है, आप दो लोग हैं, ये हैं, ये मुन्ना भैया और ये रामू भैया। ये रामू भैया आइडेंटिटी शेयर करते हैं आपस में, ये शादी नहीं हो रही भैया मेरे, ये मत समझना कि शादी हो रही, तो इन दोनों की पहचान एक ही हो जाती है कम्युनिटी में। अब आप सोचिए कि कोई व्यक्ति जब इन दोनों की पहचान एक ही है, अगर इस बंदे को हमने कहा चोर, तो ये भी चोर हो जाएगा। बात समझ में आई कि क्यों कम्युनिटी के साथ इतना जुड़ाव होता है? समझ गए आप? एक सेकंड रुकिएगा, हाँ एक सेकंड, यस चार्जर कनेक्ट करना भूल गया था मैं। समझ में आया क्यों क्यों लोग इतना ज्यादा इंटरडिपेंडेंट होते हैं, क्यों लोगों को बुरा लगने लग जाता है गांव के अंदर और समुदाय के अंदर अगर आपने किसी एक व्यक्ति को, समुदाय के एक व्यक्ति को बुरा कहा तो? क्योंकि अगर आप एक व्यक्ति को चोर कह रहे हैं तो दूसरा व्यक्ति अपने आप चोर हो जाता है। अगर कोई किसी के पापा को चोर कहता है ठीक है, बात समझ में आई? तो फिर आपको बहुत बुरा लगता है। कोई आपके भाई को चोर कहता है तो आपको बहुत बुरा लगता है। क्यों? क्योंकि आप उसके साथ आइडेंटिटी शेयर करते हो। क्या होता है शेयरिंग ऑफ आइडेंटिटी और sense of togetherness and common territory, very important. ये तीनों पॉइंट्स आपको याद रखना है। सबसे पहला sharing of identity, second sense of togetherness, third common territory. Pushpendra क्या हुआ है यार आपको? फैसिलिटी आपको सारी मिलेगी, मॉक टेस्ट वगैरह सब मिलेगा, ठीक है, मैं उस पर बात कर लूंगा, ठीक, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक, समझ में आया अच्छी तरह से। तो सामाजिक रूप से समुदाय के सिद्धांत में प्राय सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात की पहचान साझा होता है। लोग एक दूसरे से पहचान सहभाजन करते हैं, साझा करते हैं। फिर उसके बाद एकजुटता की भावना होती है और समान क्षेत्र होता है। थर्ड वेरी इंपॉर्टेंट, अगर ये तीन चीजें आपने याद कर ली ना और समझ ली तो फिर आपको कभी भी आप कोई क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। समझ में आ गया? आई शेयरिंग ऑफ आइडेंटिटी मतलब क्यों, क्या होता है, ठीक, अच्छी तरह से। अब देखिए, मैंने आपको बोला था कि अपनी पूरी की पूरी सोशल लाइफ इंसान कम्युनिटी के अंदर बिताता है। सोशल लाइफ पूरी की पूरी। आप अपनी फैमिली देखिए, एक फैमिली का इंपॉर्टेंस, आप इकोनॉमी के लिए अपने पापा पर डिपेंड होते हैं। अर्थव्यवस्था, जब आपके पापा, जब आप छोटे होते हैं तो पैसा कौन देता है? आपके पापा जी देते हैं, तो आपकी इकोनॉमी चलती है। आपको सोशल सिक्योरिटी कौन देता है? अगर पड़ोसी आपको कुछ बोलता है तो आपके पेरेंट्स, आपके मम्मी, आपके पापा आपको सामाजिक सुरक्षा प्रदान करते हैं, करते हैं। यानी कि आप जीवन का हर एक कार्य एक समुदाय के अंदर करते हैं। Within the range of community the member may carry out their economic, political, religious and other activities. In fact all the activities of his life he covers in, he carry out into the community. जिस कम्युनिटी का वो मेंबर होता है उस कम्युनिटी के अंदर सारे इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, रिलीजियस और अदर एक्टिविटीज वो प्ले करता है। बात समझ में आए? तो कम्युनिटी को कुछ थिंकर्स कहते हैं कि it is like a total organisation of social life within a defined social space. जैसे कि विलेज, कई सारे गांव के लोगों को आप बोलेंगे, पूछेंगे तो वो अपने गांव से कभी बाहर जाते नहीं हैं और कई सारे लोग जाना नहीं चाहते। जितने भी पारंपरिक लोग मिलेंगे वो कहेंगे कि भैया हम अपना गांव छोड़ के कहे जाएं, यहीं जीना है भैया और यहीं मरना है भैया।
बात समझ में आ गई अच्छी तरह से? एक समुदाय की सीमा के अंदर ही सदस्य अपनी आर्थिक जरूरतों को पूरा करता है, सदस्य अपनी राजनीतिक जरूरतों को पूरा करता है, सदस्य अपनी धार्मिक जरूरतों को पूरा करता है और सदस्य अपनी अन्य सारी गतिविधियों को एक समुदाय के अंदर पूरा करता है। ठीक है, अच्छी तरह से यहां पे कोई कंफ्यूजन है आप लोगों को तो अपने सामाजिक इसी समुदाय के अंदर ही इंसान अपने सामाजिक जीवन का परिपूर्ण संगठन के रूप में कार्य करता है, जैसे कि गांव, जैसे कि जनजाति आदि। ठीक, ये सारे कम्युनिटी के एग्जाम्पल हैं। ठीक है, अब आते हैं जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस है। एफ टोनीज कम्युनिटीज को कैसे डिफाइन करते हैं। सबसे पहली बात तो कम्युनिटी को इन्होंने क्या कहा, इन्होंने गेमाइनशाफ्ट कहा। गेमाइनशाफ्ट, ठीक है, गेमाइनशाफ्ट कहा था इन्होंने, ये याद रखिएगा। तो ये क्या कहते हैं, he defined community as organic, organic है मतलब अपने आप natural kind of social collectivity whose members are bound together by sense of belongingness and carry out all everyday activities, even the whole range of human activities. जो आपकी दिनचर्या की पूरी एक्टिविटी होती है वो सब आप एक टेरिटरी में ही करते हैं और एक सोशल कलेक्टिविटी होती है, वो ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड होती है और नेचुरली फॉर्म्ड होती है। ठीक है, समुदाय को एक जैविक, प्राकृतिक, सामाजिक संघ के रूप में ये क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, जिसमें कि सदस्य एक दूसरे पर से अपनत्व की भावना से जुड़े हुए होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, अपनत्व की भावना से जुड़े हुए होते हैं और समुदाय के अंदर संपूर्ण मानव गतिविधियों का जो हम रोजमर्रा के में, में जो संपर्क से स्थापित करते हैं वो सारी की सारी हम समुदाय के अंदर करते हैं। जो कुछ भी आप देखिए ना, एक रूरल एरिया में चले जाइए, आप सारी चीजें अपनी जरूरतें जो है वो आसपास की चीजों से ही पूरा करते हैं।
है ना। जो गांव में रहते हैं वो बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं। रॉबर्ट ई पार्क क्या कहते हैं कम्युनिटी के बारे में, वेरी इंपॉर्टेंट। ये कहते हैं कि community in its broadest sense has spatial and geographical connotation. याद रखिएगा, रॉबर्ट ई पार्क, पार्क कैसा होता है? पार्क का एक स्थान होता है और एक भूगोल होता है, यानी स्पेशियल आइडेंटिटी होती है इसकी और ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी होती है। यानी ये पार्क है, याद करने का ये तरीका है, समझ गए? तो एक पार्क की स्पेशियल और ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी बताते हैं रॉबर्ट ई पार्क। ऐसे अगर आप स्टेटमेंट बना लेंगे तो मैं नहीं समझता कि आप कभी भी भूलेंगे। ठीक, रॉबर्ट ई पार्क कहते हैं कि समुदाय शब्द व्यापक अर्थ में स्थानिक और भौगोलिक लक्ष्यार्थ होते हैं। ठीक है, समुदाय शब्द के स्थानिक और भौगोलिक लक्ष्यार्थ होते हैं, याद रखिएगा लक्ष्यार्थ होते हैं। According to Talcott Parsons, very important, Talcott Parsons की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जब भी टेलकट पार्सन की बात होगी ना, तो एक मैं कीवर्ड आप लोगों को बता दे रहा हूं कि शेयर्ड कॉन्सेंसस जहां पर आ जाए, शेयर्ड वैल्यूज जहां पर आ जाए, यानी साझा, साझा चेतना, साझा मूल्य, तो ये सारी बातें कौन कहता है? ये टेलकट पार्सन्स कहते हैं। ठीक है, तो ये कम्युनिटी को कैसे डिफाइन करते हैं? ये कहते हैं community is that collectivity of member which share common territorial area on the basis of operation for daily day activities, जिसमें हम अपने रोजमर्रा के कार्य करते हैं जिस क्षेत्र के अंदर, उसको टेलकट पार्सन क्या कहता है? कम्युनिटी कहता है। रहेगा याद? कोई कंफ्यूजन यहां पर, कोई इशू नहीं? चलिए, टेलकट पार्सन्स के अनुसार एक समुदाय उन सदस्यों का संघ है जो एक समान क्षेत्र को अपनी दैनिक गतिविधि के लिए संचालन के आधार के रूप में साझा करता है। मतलब अपने दैनिक जो गतिविधि होती है, ठीक, उसके संचालन जो है वो पूरा उसी के अंदर वो करता है। ठीक है, हर एक कार्य। किंग्सले डेविस क्या कहता है? वेरी इंपॉर्टेंट। किंग्सले डेविस कहता है कि एक छोटा सा क्षेत्र, स्मॉलेस्ट टेरिटोरियल ग्रुप, एक छोटे से क्षेत्र में रहने वाला समूह जिसमें कुछ लोग रह रहे हैं, समूह, that can embrace all aspect of social life. और ये जो डेफिनेशन है ना किंग्सले डेविस की, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई हजार बार पूछी जा चुकी है ये डेफिनेशन। ठीक है, किंग्सले डेविस क्या कहते हैं कि एक स्मॉलेस्ट टेरिटोरियल ग्रुप, सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह जिसके अंदर सामाजिक जीवन के सभी पहलुओं को समाविष्ट कर सकते हैं। बोलो, याद हो जाएगा। डेविस क्या कहता है? सबसे छोटा समूह, ठीक, सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह जिसमें हम अपने सामाजिक जीवन के पहलुओं को पूरी तरह से समाविष्ट कर सकें। याद है? चलिए, तो बहुत important definition. MacIver and Page, MacIver and Page कहते हैं wherever the member of any group, wherever the members of any group, small हो या लार्ज हो, लिव टुगेदर। ये देखो, ये कीवर्ड है, इसको याद रखना है। Live together in such a way that they share not only this and that particular interest, but their basic condition of life, basic condition of life, basic condition वो शेयर करेगा, we call that group a community. आप अपनी बेसिक कंडीशन को शेयर करते हैं लोगों के साथ, बिल्कुल एकदम जो आधारभूत कार्य होते हैं वो उनके साथ साझा करते हैं। ठीक है, अपने जीवन का जो आधार है, जो आपके जीवन का आप अपने पेरेंट्स से शेयर करते हैं, वो आपकी कम्युनिटी कहलाती है। मैकाइवर एंड पेज कहते हैं। मैकाइवर एंड पेज कहते हैं जहां भी किसी समूह के सदस्य छोटे या बड़े एक साथ इस तरह से रहते हैं कि वे ये या उस, उस चीज में या इस चीज में विशेष रुचि नहीं रखते, बल्कि जो जीवन की बुनियादी स्थिति है उसको साझा करते हैं। जीवन की बुनियादी स्थिति का मतलब क्या होता है? जो वो खाते हैं वही आप खाते हैं, जो वो पहनते हैं वही आप पहनते हैं। समझ गए?
ठीक है, याद रहेगा। चलिए, एल बोगार्डस, बोगार्डस क्या कहते हैं? Community is a social group with some degree of we feeling and living in a given area. Some degree of we feeling and living in a given area. ठीक, याद रहेगा। समुदाय एक सामाजिक समूह है जिसमें कुछ हद तक हम एक निश्चित क्षेत्र में रहते हैं और एक दूसरे के साथ अपनी जो भावनाएं हैं वो साझा करते हैं। सबके साथ हम अपनी भावनाएं नहीं साझा करते, जो हमारे समुदाय के सदस्य होते हैं, बोगार्डस कहते हैं, हम उन्हीं के साथ अपनी जीवन की भावनाएं जो होती हैं वो हम साझा करते हैं। ठीक, एशलेमैन एंड कैशन ये कहते हैं कि community is the collection of people with geography within geographical area, ठीक, some degree of mutual identification, mutual identification होता है, मतलब साझा पहचान होती है, म्यूचुअल इंटरडिपेंडेंस होता है, म्यूचुअल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एक्टिविटीज होती हैं। समझ गए? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एक्टिविटीज सबसे पहला आइडेंटिफिकेशन, सेकंड इंटरडिपेंडेंस और तीसरा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एक्टिविटीज। ये सारी चीजें जब होंगी तो एशलेमैन और कैशन कहते हैं कि उसे हम कम्युनिटी कहेंगे। ठीक है, तो एशलेमैन और कैशियन के लिए एक भौगोलिक क्षेत्र के भीतर रहने वाले लोगों के बीच, ठीक, जहां पारस्परिक पहचान हो, अन्योन्य आश्रिता हो और गतिविधियों का संगठन हो, उसे कहते हैं। डॉटसन क्या कहता है? डॉटसन कहता है कि कम्युनिटी is special और territorial unit of social organisation, बस, in which people have sense of identity and sense of belongingness. ठीक है, डॉटसन कहता है कि समुदाय एक ऐसा सामाजिक संगठन है जिसकी एक स्थानिक या क्षेत्रीय इकाई होती है जिसमें लोग लोग अपनी पहचान को साझा करते हैं और अपनी भावना को भी साझा करते हैं एक दूसरे के साथ। ठीक, उसे डॉट्समैन ने कम्युनिटी कहा है। समझ गए अच्छी तरह से। अब मैकडोनेल हैं जिन्होंने बहुत इलेबोरेटली कम्युनिटी को एनालाइज किया है, बहुत सारी डेफिनेशंस को, और इन्होंने इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है कि फिक्स्ड लोकेलिटी होगी, बस इतना याद रख लीजिएगा। ठीक, एक फिक्स्ड लोकेलिटी, ठीक, विस्तृत विवरण, एक भौगोलिक क्षेत्र होगा, समझ गए? सबसे पहला पॉइंट कि एक भौगोलिक क्षेत्र होगा। Second point, local set of relationship होगा इनके बीच में, गिवन क्वालिटी लोकेलिटी के अंदर, ठीक है। मतलब संबंधों, रिश्तों का एक समुच्चय होगा, संबंधों का समुच्चय होगा किसके अंदर? स्थानीय सामाजिक व्यवस्था के अंदर। समझ गए? तीसरा, तीसरा यह बताते हैं कि strong sense sense of identity sharing होगा, ठीक, साझा पहचान की मजबूत भावना होगी, बहुत इंपॉर्टेंट। ये तीन चीज होगी तो ये कहते हैं, मैकडोनल्ड कहते हैं, मैकडोनिल, मैकडोनल्ड नहीं है ये, मैकडोनिल कहते हैं कि इस तरह से कम्युनिटी बनती है, कम्युनिटी के ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। फिर उसके बाद आते हैं टोनीज। टोनीज ने डिस्टिंग्विश किया है टू टाइप ऑफ ग्रुपिंग। एक को उन्होंने समाज में कहा है कि गेमाइनशाफ्ट, दूसरे को उन्होंने कहा है जैसेलशाफ्ट, ठीक, समुदाय और समाज। और जैसेलशाफ्ट को टोनीज क्या कहते हैं? सोसाइटी कहते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा, कभी भी ये क्वेश्चन आ सकता है कि जैसेलशाफ्ट को टोनीज ने क्या कहा है। तो गेमाइनशाफ्ट ने गेमाइनशाफ्ट को कम्युनिटी कहा है, जिसमें वो कहते हैं कि टुगेदरनेस होती है, म्यूचुअल बॉन्ड होता है, ठीक, और हम एक गोल के लिए कार्य करते रहते हैं, जीवन के आधारभूत जो चीजें हैं वो साझा करते हैं, ठीक है। तो टोनीज ने दो प्रकार के समाज, सामाजिक समूह के बीच में भेद प्रस्तुत किया है। एक है गेमाइनशाफ्ट, गेमाइनशाफ्ट को इन्होंने कहा है समुदाय, ठीक है। तो समुदाय में आपसी संबंध होते हैं, आपसी भावनाएं साझा की जाती हैं, याद रखिएगा, और एक स्थापित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सारे लोग मिलकर के कार्य करते हैं। जैसेलशाफ्ट को इन्होंने सोसाइटी की तरह माना है, जैसेलशाफ्ट को सोसाइटी की तरह माना है। अब ये समझ लीजिए कि गेमाइनशाफ्ट और सोसाइटी में क्या अंतर है। ये समझने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा सोसाइटी यानी समाज। समाज क्या है? तो समाज में पहली बात नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स यानी व्यक्तियों का समूह। तो व्यक्तियों का समूह तो समुदाय में भी होता है, तो क्या चीज अलग करती है इसको? तो यहां पे सहयोग भी होगा एक दूसरे के प्रति और संघर्ष भी होगा एक दूसरे के प्रति, बहुत इंपॉर्टेंट। जबकि जो समुदाय होता है वहां पे संघर्ष नहीं होता है, इसमें लेकिन सहयोग और संघर्ष दोनों होते हैं, यानी कि कोऑपरेशन और कॉन्फ्लिक्ट दोनों यहां पर पाए जाते हैं। ये बात जो है वो अलग करती है सोसाइटी और कम्युनिटी को, ठीक है, अच्छी तरह से समझ में आ गया। और समाज को आप एक टेरिटरी में बांध नहीं सकते, ये भी इंपॉर्टेंट है। जो एक समाज होता है वो एक क्षेत्र में फैला हुआ नहीं होता है, ठीक है। तो refers to group that are sustained by being instrumental, ये एक दूसरे से इंस्ट्रूमेंटल होते हैं, है ना, एक दूसरे से बहुत ज्यादा मतलब नहीं रखते हैं, मतलब एक दूसरे से अपनत्व नहीं रखते हैं, मतलब की भावना होती है इनके अंदर। मतलब जैसे कि अगर आपके घर में चीनी खत्म हो गई है तो आप दुकानदार के पास जाते हो, क्या वो दुकानदार आपकी कम्युनिटी का मेंबर है? नहीं, वो आपके सोसाइटी का मेंबर है। तो वो दुकानदार आपसे फायदा कमाने की कोशिश करेगा, जितना फायदा वो कमा सके उसका लक्ष्य होता है कि वो आपसे कमाने की कोशिश करेगा। समझ गए? तो इस, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं इंस्ट्रूमेंटल रिलेशनशिप, जहां पर अपना फायदा बढ़ाने की कोशिश की जाती है। क्या करते हैं सदस्य? सामूहिक लक्ष्य की प्राप्ति नहीं करते, व्यक्तिगत लक्ष्य की प्राप्ति करते हैं। तो यहां पर एक बात इंपॉर्टेंट हो गई, कम्युनिटी। कम्युनिटी में कलेक्टिव गोल प्राप्त किया जाता है, ठीक है, समुदाय में सामूहिक लक्ष्य प्राप्त किया जाता है, ठीक, सामूहिक लक्ष्य प्राप्त किया जाता है समुदाय में, ठीक है। और जबकि सोसाइटी में, सोसाइटी में कैसा लक्ष्य है? इंडिविजुअल, व्यक्ति, व्यक्तिगत लक्ष्य की तरफ ज्यादा ध्यान देता है। बोलो, आया समझ में कि सोसाइटी और कम्युनिटी में क्या अंतर है? ठीक, समझ गए अच्छी तरह से? चलिए, वो कंपटीशन से भी एक दूसरे के साथ बने रहते हैं, ठीक। अब गेमाइनशाफ्ट में जो इक्विलिब्रियम है, समाज के अंदर जो व्यवस्था है, वो कैसे अचीव की जाती है? तो सोशल कंट्रोल के जरिए, नैतिकता के जरिए, कन्फर्मिज्म के जरिए, एक्सक्लूजन के जरिए, ठीक है। याद रखिएगा, जो समुदाय है, गेमाइनशाफ्ट है, उसमें संतुलन कैसे बनाया जाता है? सामाजिक नियंत्रण के, मतलब समाज के ही लोग, आपके पापा मम्मी, आपके भाई बहन आपके ऊपर नियंत्रण रखेंगे, ठीक। आप अपने मोरालिटी से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, नैतिकता से एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, अनुरूपतावाद इसमें ज्यादा रहती है। और अगर आप गलत काम करते हैं, आपकी मम्मी क्या कहती है, आज तेरे को खाना नहीं मिलेगा, आज, आज आने दे पापा को, बेटा बताती हूँ, आज तूने अंकल को ऐसे बोला है, बदतमीजी करते हो अंकल से, आज खाना नहीं दूंगी। होता है ऐसा, ठीक। लेकिन गेसेलशाफ्ट की जब बात आती है सोसाइटी की, सोसाइटी, मान लीजिए घर के अंदर पप्पू ने चोरी की अपने घर में, पप्पू पप्पू चोरी करता है, तो क्या पापा मम्मी क्या करते? मान लो पापा की जेब से दस रुपए का नोट निकाल लिया उसने, आपने भी बहुत बार निकाला होगा, मैं जानता हूं, देखो यार शैतान तो आप लोग भी कम नहीं हो, ठीक है, तो ये बात मुझे अच्छी तरह से पता है, है ना। तो जब पापा की जेब से पैसा निकालते हैं तो क्या होता है, मम्मी क्या करती है, पुलिस बुला लेती है? नहीं, वो समुदाय कहलाता है बेटा। यहां पुलिस नहीं बुलाया जाता है, यहां आपको खाना नहीं देती है, <laughs> आपसे कोई बात नहीं करेगा। अच्छा, पहले ना मैं भी कोई इतना सीधा रहा नहीं बचपन से। क्या होता था कि मेरे पापा ना मतलब आते थे बाहर से, और जब वो अपनी पैंट चेंज करते थे कपड़े, तो पैंट जो है हमारे यहाँ अलमीरा थी छोटी सी, ऐसे इतने साइज की अलमीरा थी, तो उसके ऊपर ऐसे टांग देते थे। तो उस उस समय एक सफेद हाथी वाली कहानी आया करती थी मालगुडी डेज में। तो उस मालगुडी डेज में ये बताया हुआ था कि एक हाथी रहता है और वो हाथी जो है ना छोटे से बच्चे को दो सोने के सिक्के देता है रोज, है ना। तो क्या होता था, मेरे पापा ऐसे अलमारी पे ऐसे लटका देते थे, मतलब ऐसे पटक देते थे कपड़ा अपना, तो पैंट में से कुछ पैसे चिल्लर विल्लर निकल करके ना ऐसे पीछे गिर जाया करती थी। और <laughs> मैं क्या करता था कि मैं जब देखता था कि अरे यार मेरे को एक बार दिख गया कि अभी अलमारी के पीछे पैसा आता है, और मेरे को एक दिन उधर से जाता हुआ एक चूहा दिखा, तो मैंने अपने मन में बनाया कि यार ये चूहा ना पैसा देता है। और रोज मेरे पापा जो हैं उसी तरह से पैंट रखते थे, उसमें से कुछ पैसा गिर जाता था, मैं वो किसी को बताता नहीं था, क्योंकि वो लड़का भी जो था उसमें वो किसी को बताता नहीं था कि मेरे को पैसा मिल रहा है ऐसा। तो मैं उसको बैग में अपने इकट्ठा करता जाता था। एक दिन क्या हुआ कि उस समय थाउजेंड रुपीज बहुत बड़ी बात हुआ करती थी। एक दिन क्या हुआ कि हमारे स्कूल के टीचर ने बोला कि सबका बस्ता जो है वो चेक होगा, मतलब कुछ चोरी नहीं हुआ लेकिन ऐसे ही बैग चेक करना है सबका कि सब लोग किताबें सही से लाते हैं कि नहीं, सही से ऑर्गेनाइज रखते हैं कि नहीं। अब भाई साहब मैं डरे जा रहा कि यार मेरे बैग में तो रुपए हैं बहुत सारे। उस समय थाउजेंड रुपीज किसी बच्चे के पास से निकलना बहुत बड़ी बात होती थी। <laughs> थाउजेंड रुपीज से ज्यादा पैसे निकल आए मेरे बैग के अंदर। टीचर घबरा गई कि अरे भैया ये लड़के के पास इतने पैसे कैसे निकले। फिर उसके बाद क्या हुआ, हमारे पापा को फोन करके बुलाया गया, क्योंकि हजार रुपए किसी बच्चे के जेब में से निकलना बहुत बड़ी बात होती थी। तो मेरे से पूछे कि क्या कर क्या करते हो, कहाँ से आया पैसा। हम ऐसे चुपचाप खड़े कुछ नहीं बोल रहे।
कुछ नहीं बोल रहा मैं, चुप खड़ा हूं, ठीक। और टीचर ने एक दो थप्पड़ भी मारे कि कहाँ से आए हैं पैसे बताओ, किसने दिए हैं। मैं नहीं बताया, तो उन लोगों को लगा पता नहीं कहाँ से पैसे आए। पापा मम्मी को बोले कि बुलाओ इसके, और मेरे को जाने नहीं दिया स्कूल से। पापा आए, फिर बोला कि देखिए आपके बच्चे के बस्ते में सही से पैसे निकले। <laughs> फिर हमारे पापा हमारे घर ले जाके बहुत पिटाई किए। फिर उसके बाद जब बहुत पिटने के बाद मैंने राज खोला कि वहां मेरे को पड़ा हुआ मिलता था पैसा, ठीक है, तो मैं रख लेता था। चलिए ठीक, तो जैसल शेफ्ट जो होता है वहां पे आपको कोई आपके साथ हमदर्दी नहीं करेगा। जैसल शेफ्ट में अगर आपने चोरी की है तो फिर पुलिस बुला ली जाती है, लॉ के तहत आप कर, आप पर कार्रवाई की जाती है, ट्रिब्यूनल बुला लिया जाता है और आपको जेल में डाल दिया जाता है, कोर्ट में आपको बुलाया जाता है और फिर आपको जेल में डाल दिया जाता है। ठीक है, एक एफ टोनीस कहता है कि एक अमिश हसीदिक कम्युनिटी पाई जाती है जहां पे कि पूरी की पूरी कम्युनिटी समुदाय है। ठीक, स्टेट जो है ये कहता है कि ये पूरी तरह से जैसल शेफ्ट का एग्जाम्पल है। समझ गए, राज्य जो है वो जैसल शेफ्ट का एग्जाम्पल है, यानी सोसाइटी का एग्जाम्पल है। ठीक है, गेमाइनशाफ्ट में रिटन लॉ नहीं होते हैं, नैतिकता काम करती है। जैसल शेफ्ट में स्पेशली रिटन लॉज होते हैं, रिटन रूल्स होते हैं, रिटन रेगुलेशंस होते हैं। ठीक है, समझ गए अच्छी तरह से। तो जो समाज होता है, सोसाइटी होती है, जैसल शेफ्ट होता है, उसमें अगर आप चोरी करते हैं तो पुलिस को बुला लिया जाता है, कानून को बुला लिया जाता है, न्यायाधिकरण में जाया जाता है और फिर उसके बाद चोरी करने वाले को जेल भेज दिया जाता है। इसकी तरह से समाज में नियंत्रण होता है। ठीक है, समझ गए अच्छी तरह से। ठीक, हसीदी समुदाय का इन्होंने अध्ययन किया था और इन्होंने बताया कि हसीदी जो समुदाय है, ठीक, वो जो है वो एक कम्युनिटी का बहुत सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है इस दुनिया में। कौन कहते हैं? फर्डिनेंड डी टोनिस। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये सब मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया कि कम, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आप लोगों को कंफ्यूजन होगा। कम्युनिटी क्या होती है? कॉन्क्रीट होती है, सोसाइटी एब्स्ट्रैक्ट होती है। आप एक परिवार को देख सकते हो आप, क्योंकि वहां पे एक बाउंड्री होती है। इसके अंदर मैंने क्या कहा, बाउंड्री होती है।
बाउंड्री होती है। आप तुरंत बता सकते हो कि यार मेरे कम्युनिटी में ये लोग रहते हैं, मेरे पापा मम्मी रहते हैं और हम लोग दो भाई बहन रहते हैं। आपने बता दिया कि यार ये सबसे छोटी कम्युनिटी है हमारी फैमिली, एक छोटी कम्युनिटी, ठीक। लेकिन सोसाइटी एब्स्ट्रैक्ट है, समाज बाउंड्री लेस होता है। आपके समाज के लोग, आप यूपी में हैं, आपके समाज के लोग एमपी में भी रहते होंगे, सब एक ही क्षेत्र में नहीं रहते, समझ गए? तो समुदाय इसलिए मूर्त है और समाज इसलिए अमूर्त है। हो गया क्लियर? सर आपने पापा से मार खाई? हाँ मैंने मार खाई है यार, बहुत बार मार खाया है, इसमें क्या है। <laughs> पापा से मार खाना कोई गलत बात थोड़ी है, तो एक आशीर्वाद के समान है। आप लोगों में से किसने किसने खाया है? <laughs> और एक बार तो बहुत ही ज्यादा मार खाए थे। <laughs> वो बात तो बताने लायक भी नहीं है। चलो ठीक है, तो कम्युनिटी एंड एसोसिएशन, समुदाय और संस्था। चलो बता देता हूं क्या हुआ कि मैं ना शुरू से ना, मेरा दिमाग जो है ना वो विज्ञान की ओर बहुत ज्यादा ही घूमता था। मेरे को घड़ी बहुत फैसिनेट करती थी, बहुत आकर्षक लगती थी घड़ी। मेरे को लगता था यार ये इतनी सी घड़ी है, समय बताती है साला, इसमें इतने छोटे छोटे से कांटे होती है, चलते कैसे हैं यार, हैं? इतनी छोटी छोटी सी चीजें होती हैं, चलती कैसे, समझ गए? तो मेरे को बहुत आश्चर्य होता था कि यार ये कैसे चलता है, बहुत आश्चर्य था मेरे को। तो मैंने क्या किया, एक बार मेरे घर में मेरी मौसी आई, ठीक, और मौसी से हम लोगों को बहुत प्यार था। मौसी आती थी, कुछ ना कुछ जरूर टॉफी वॉफी लेकर के आती थी। तो उन्होंने अपनी घड़ी उतार करके ऐसे रख दी। मैं उस घड़ी को चुपके से उठाया और छत पे ले गया। जब वो मेरे से घड़ी खुली नहीं ना, तो मैंने उसको पत्थर मार के तोड़ा और मैंने उस घड़ी को तोड़ ताड़ दिया पूरा, ठीक। अब घर में लोग ढूंढने लगे कि यार घड़ी कौन चोरी करके ले गया, ऐसे कैसे कोई घर के अंदर से चोरी करके ले गया। और मैं छत पे बैठ करके वो घड़ी को अच्छे से तोड़ करके उसके पुर्जे पुर्जे निकाल करके देख रहा था। और पता नहीं कैसे किसी को लगा कि यार छत पे जा करके देखो, एक बार देख लो छत पे भी। तो मैं छत पे मैं बैठा हुआ था उन पुर्जों के साथ, जो थप्पड़ थप्पड़ पड़े हैं भाई साहब, ऊपर से नीचे तक पूरा लाल नीला पीला कर दिया पापा ने। <laughs> चलिए, फिर उन्होंने बोला कि तेरे को क्या चाहिए, क्या तू चोरी क्यों किया तू? तो मैं बोला कि मेरे को घड़ी चाहिए। तो फिर उन्होंने बोला ठीक है, मारा मारा पीटा। फिर उनको दुख हुआ ना, उन्होंने मारा, तो उन्होंने दूसरे दिन मुझे घड़ी दिलाई। बाकी मुझे घड़ी नहीं चाहिए थी, मुझे तो यार उसके अंदर देखना था कि ये काम कैसे करता है। <laughs> मुझे क्या मतलब घड़ी से, ठीक है। चलिए, तो कम्युनिटी जो होता है उसमें जनरल इंटरेस्ट होता है, ठीक। समुदाय के अंदर सामान्य हित होते हैं, आप सब लोग एक दूसरे के हित के लिए कार्य करते हैं। जबकि जो सोसाइटी एसोसिएशन, एसोसिएशन आ गया भैया, अब इस एसोसिएशन जो है वो समुदाय और समाज से कैसे अलग है, कोई भी आप में से मुझसे बता सकता है। <laughs> ठीक है, कैसे अलग है? ये संघ है रे, ये संघ है, इंस्टीट्यूशन का कोई मेंबर नहीं होता कभी। संघ, जहां जहां संस्था लिखी है उसको संघ कर देना भाई, ठीक है, ये संघ है। संघ संस्था का कोई कभी सदस्य नहीं होता। अब एक एसोसिएशन में लोग कैसे जुड़े हुए होते हैं? एसोसिएशन में आप अपने पर्पस से जुड़े होते हैं, पर्पस आपका एक खुद का हित होता है, आप सेल्फ इंटरेस्ट से जुड़े हुए होते हैं। एक लक्ष्य होता है, वो लक्ष्य पूरा हो जाए तो एसोसिएशन का काम खत्म। बात समझ में आई? तो एसोसिएशन का अब हम एसोसिएशन से स्पेसिफिक इंटरेस्ट के लिए जोड़ते हैं, ठीक, अपने खुद के इंटरेस्ट के लिए जोड़ते हैं, समझ गए? तो विशिष्ट हित होता है हमारा, उस, उसकी वजह से हम सब एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, वरना कोई किसी को कुछ मतलब नहीं होता, किसी को प्यार मोहब्बत कुछ नहीं रहती, ठीक। एसोसिएशन एक लोकेलिटी में सीमित नहीं होता है, लेकिन कम्युनिटी जो होती है वो एक लोकेलिटी में सीमित होता है, ठीक। तो संघ मतलब समुदाय जो है वो अवस्थिति में होता है, है ना, इसलिए बोलते हैं कि उसमें टेरिटरी होना जरूरी है। लेकिन एक संघ जो है वो पूरी दुनिया में कहीं भी हो सकता है, वो एक टेरिटरी में नहीं होता, एसोसिएशन टेरिटरी में नहीं होता। जैसे रेड <laughs> क्या नाम है यार उसका, अरे वो जो वॉर और में जो काम करता है, क्या कहते हैं उसको, अरे जो युद्ध के समय में एक ऑर्गेनाइजेशन है जो युद्ध पीड़ित लोगों का के लिए काम करती है, जल्दी से बताइए। चलो किसी को याद आएगा बता देना। रेड क्रॉस सोसाइटी, तुम लोग ना यार सही में रेड क्रॉस सोसाइटी। तो रेड क्रॉस सोसाइटी ठीक एक एनजीओ है जो चलाया जाता है, स्पेसिफिक इसका काम होता है, ठीक है, स्पेसिफिक काम करती है। चलिए, कम्युनिटी इज द प्लेस जहां पर लोग अपने रिलीजन को साझा करते हैं, जहां पे लोग अपने वैल्यूज को साझा करते हैं, जहां लोग अपने नॉर्म्स को साझा करते हैं, बिलीफ्स को, लाइफ्स को साझा करते हैं, ठीक। लेकिन एसोसिएशन में आप देखिएगा जहां पे आप जॉब करते हैं तो वहां पे अलग-अलग रिलीजन के, अलग-अलग धर्म के लोग जो हैं वो आपके साथ काम करते हैं, ठीक है। समुदाय जो है वो एक ऐसा स्थान है जहां हमारे समान धर्म वाले लोग ही रहते हैं, समान मान्यता वाले लोग रहेंगे, समान मानदंड वाले लोग रहेंगे और समान विश्वास वाले लोग रहेंगे, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? जबकि संघ, ये संघ है, हैं? इसको संघ कर लेना। संघ में आप जहां पर जॉब करते हैं वो एक तरह का संघ ही होता है, ठीक है। तो उसमें अलग-अलग उद्देश्य, अलग-अलग विचार के लिए जो अलग-अलग रिलीजन के लोग, सॉरी अलग-अलग धर्म के लोग, ठीक, एक उद्देश्य के लिए कार्य करते हैं, जो भी अपना अपना लक्ष्य पूरा करते हैं, कंपनी का भी एक उद्देश्य होता है, ठीक है। चलिए, तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं स्टूडेंट्स। आशा करता हूं कि आप लोगों को हर एक चीज समझ में आई होगी और जिस चीज में डाउट हो वो आप मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। चलो, ऑल द बेस्ट। और दो बजे आज से एमसीक्यू स्टार्ट हो रहा है, बहुत सारे नए क्वेश्चंस मैंने उसमें इंक्लूड किए हैं टू पीएम पर ऐप पे, ठीक है, टू पीएम ऐप पे, तो आप जरूर से जुड़ जाइएगा, ठीक है। चलो, bye bye, all the best, thank you very much.